आप देख सकते हूं ना कि अभी मेरे चेहरे का क्या रेटीशन है और जब मैं आई थी शोग्योट के अभी आपके सामने तो कैसा है तो अभी मैंने कुछ नहीं कि आपके सामने कुछ स्टेप बता हैं तो sister को देखिए लेकिन मानिया आपके चेहरे पे कुछ स्टेप है फेश हाई आप सब कैसे उमीद करती हूं कि आप सब बहुत बहुत अच्छी होंगे और आप सब का स्वागत है आपके ही इस चैनल पे और मैं आप सब का स्वागत करती हूं इतने वीडियो में आज की वीडियो में बात करेंगे पहले ये बता तो मैं आपको तो आज की वीडियो है कि फेशिल सही है सारी बाते इस वीडियो में करेंगे मसाज करने से क्या फायदे होते हैं अगर आपके चेहरे पर दांग तब्बे हैं तो आपको मसाज करना चाहिए कि नहीं पिग्मेंटेशन है तो आपको मसाज करना चाहिए कि नहीं बहुत सारे चीजे दांग तब्बे और pigmentation वेगी हुआ तो ये वीडियो में हम देखेंगे और सही तरीका क्या है मसाज बहुत लोग करते हैं मैंने इस पर वीडियो बनाया हुआ है जहां तक मुझे याद है और दान थपो से रिलेटेट मेरे चैनल पर भर भर के वीडियो है लेकिन एक भीवर्ष ने मेरे कमेंट किया था कि आप मसाज करने का तरीका भी बताईए और तो मैं ये वीडियो उनके लिए और आप सब के लिए बना रही हूँ आपको आज मैं बताऊंगी सही तरीका मसाज का क्या है और मसाज और उनके लिए भी वीडियो है जिनके चेहरे अक्षर देखी और इस से पहले बोड़े हो जाते हैं वो मनलब एज है उनका 25 लगते हैं 35 अगर 35 है तो लगते हैं 45, 65 ऐसा भी होते हैं तो क्या मसाज करने का अगर सही तरीका नहीं रहेगा आप वो लोग यह सोचते हैं कि हम तो मसाज कराते हैं हम तो जाके फेशियल लेते हैं तो फिर भी ऐसा क्यों होता है तो रीजन है तो आज मैं आपको लाइब दिखाऊंगी और वीडियो कटनी होगा यह कोशिस करूंगी अगर वीडियो बीच में बंद ना हो जाए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो में बने रहेगा अगर आप स्कीप करेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा और मेरी आवास को इग्नोर करिएगा क्यों क्यों कि मैं भी सोके उठ रही हूं ठीक है तो सॉरी और आपको खुद दिख रहा हुआ कि मेरे आपको के जोब पढ़ा हुआ है क्योंकि अभी नीन से उठे हैं लेकिन मैंने सोचा कि पहले मैं वीडियो बना लो उसके बाद ही क जैसा हो जो भी अप फेश वोस करते हो तो करलो और उसκε बाद चैरे को मसाज देना है। मसाज देने के लिए आपको करना है कोई भी ओ सुट करता है कोई भी जो आपको सुट करता हुआ मुझसे अगर बोलेंगे तो मैं दोही ओ ओल का नाम लोंगे पहला बदाम अगर बद और आपको थ्यान एक कोकोनेट वैल अगर आप लगाते हो तो विंटमने allan जए तो उसमें मिलावत नहीं उना चाहिए उसमें कि व要 शर पे लगाने वाला नहीं हो चाहिए और नेशिरल खाने कि यह डिटी तो यह ध्यान रखिए बदाम का जो रोगन होता है वो बहुत अच्छा मिलता है छोटी से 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 में आइधिंग सो हमदर्द का है वो मैं हमदर्द कायाड नहीं कर रहे हूं पहले बता रही हूं लेकिन वह ही ज्यादा फेमस है अगर उससे भी अच्छा आपको मिल रहा है तो यूज कर लीजिए वो रहता है कि बजर्ट फ्रेंट्ली रहता है इस वज़े से में पोल ली और कोई रीचन नहीं होता है तो आपको ले लेना है चेहरे को अच्छे से वाश करना है अभी मेरी आवास पर भी आपन चाहिएगा तो मैं यहां पे नारियल का तेल ले रही हू तो मेरा फेस फोश है लेकिन अभी में प получилось कर अब हो तो यह मसाज में बताऊंगे इस इससे पेजिए बहुत जाया काम करेगा इस जनके चेहरे बहुत सारी झूलियां फेल हैं जिनके चेहरे बांतल किनके चेहरे की लिफटिं सीथ के रन शूल का मत तो इस सब कर हैं आप कर करना नेचoster नेक को कभी स्किन और करें ठीक कैंपर के हाथ यहनृ ना करें थीक नीक करें अपने चेहरे को गां करने मान कर étaientह हलके का agree करें की यहान यहर इस नजाए हैं ना यहिंसाने ही एक थीज़ाब्र ऑर बताना चाहती हो कि यह भ्रणकपर अगर आपके चेहरे पे कोई भी ओयल सूट नहीं कर रहा है तो वो ओयल भी नहीं लगाना है आपको ठीक है? अब हम स्टार्ट करेंगे मैंने बहुत सारे वीडियो में देखा है कि उन्होंने क्या बोला है बोला है कि आपका डिलेक्षिन नीचे की तरफ होना से फूल की भी नहीं होना चाहिए जब भी भी आप मसाज करें तो उपर की तरह करें और एक चीज बता दो इस मसाज मसाज करने में आपको एक और फैदा मिलेगा बहुत लोग को नो फेशियल जैसे फेश का लखवाई जो होता है जैसे चेरा थोड़ा सा यसे टेडा हो जाता है ऐसे हो जाता है यह ऐसे हो जाता है तो यह मसाज अगर आप करते रहोगे बिल्कुल नहीं होगा तो मैं आपको बता रही हूँ वीडियो में बने रहीएगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर करिएगा जितना होखे जितना होखे क्या होता है जितना हो उतना लोगों के साथ सेयर कीजिए और मैं वीडियो को कट नहीं करूँगी लंबा हो सकता है वीडियो लेकिम देखती रही है आपको डिरेक्शन अब करना है उपर की तरफ करना है अब ध्यान से देखनो नेक को कभी इग्नोर ना करें नेक को पूरा अच्छी से मसाज करें कपड़े ऐसे पहन लीजिएगा पहले इसमें किवाल ना लगे वो घर का पुराना कपड़ा हो इसको नहाने के बाद आप निकाल सको मतलब रख्सों को सिर्फ ओली मुसीक साथ करो मेरे कपड़े मत करिये का थोड़ा वीडियो बनाना पड़ता है अब हमको अप डिरेक्शन में करना है अब देखिए का यह अक्सार हम लोग ऐसे हो जाता है होता है ना तो हमको यहां पर आप ऐसे करना है अब मैं आपको इस्टेब आप इस्टेब मतलब यह कर रहे हूँ यह कि नहीं मानेंगे कुछ दिनों तक आप करिए आपके चेहरे के लिफटिंग आपको खुद समझ में आएगा नहीं आया तो फिर बताएगा आएगा तक जब भी फेश में मसाज करें एक इसमाइल के साथ करें अखला हासना नहीं है लफिंग नहीं है इसको लिफ्टिंग मिलता है यह इगनोल ना करें डबल चीन को इगनोल ना करें कोशिज करिए कि मसाज कोई और करें तो ज्यादा रिलेक्सेशन मिलता है अब बस मेरे मोमेंट को देखिए आपको सब्सक्राइब हम या ये है डबल चीन के लिए देबल चीन को जोडा करें सपा ऊपर करें हाथों को प्ड्स करते हुए पीछे ले जाए यहां पे पोईंट होता है वहां पे इस पार इसंत्त बद पाम के नीचे पीछे उकर सब्सक्राइब मैं सोख योटी मेरा चैरा का बेंट बजा हुआ है फिर आपको जाना है यहां यहां से स्टार्ट होगा और धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाएगा ठीक है अब हम क्या कर रहे हैं यहां जा रहा है और यह ऊपर की दरफ जा रहा है आप जब ऐसे करोगे तो आपका यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह आएगा ठीक है फिर उसको इस हांतों को ऐसे करना है यह बाला चीक पे जाएगा यह portion यहाँ पर थोड़ा साहपो difficult लगेगा Starting में फिर आप इसको यहां पे लाए और इस पे जोड़े दीजिए यह उठा यहां पर आजाएगा फिर और इसको तब जोड़े पाएंगे यह पूरा कि अपने किया कि अप्रेशन को अच्छा कुणा करना चाहते हो तो अब डेलेक्षिन कभी भी डाउन डेलेक्शन पे नहीं जाना चाहिए यहां पर यह फिंगर आखों के पास थोड़ा सा प्रेशर प्रेश करते हुए जो पफी आई होते हैं सोके उठने के बाद यह बहुत लोके तो हमेशार बनी रहते हैं यहां पर हलके हाथों से पुस करते हुए पहले से इन देम को आपको फोस करना है वलके हाथों से यह से करते होँस करो पूस करते हुए ठीक है यहां पर ढ़म पक्रते विछए तरह स्विंड़ेंगी पूरा ऐसे करते हुए पूरा करना है ठीक है ऐसे करते हुए जाना है आप लोगो के बता रहे है इसलिए मैंने बता दिया फिर हम इसको ऐसे हलकी हाथ हो से बिस्विकर और इसलिए होना चाहिए कि आपके हाथों के स्मूध रखेगा इसलिए बनाएगा इस वज़े से आप चुब भी इसकीन पर मशाज करोगे तो वह स्मूध लिए होगा ठीक है जिनको भी इसको यह वाला प्रोब्लम है वो करके दिखाए यह भी सकता है तो इसका फायदा आपको बहुत मिलीगा जब मेरे डल इसकी हो जाते हैं तो होता है अब यहाँ पर करना है आप कभी भी देखना जब आप ऐसे से करते हों तो यहां पर जो यहाँ फॉर हेड पर भी बहुत चल्दे यह आते हैं तो आपको जिग जग की तरह अपने हाथों हो प्वमाना है फिंगर यह होना चाहिए जीग जग की तरह हाथों हो पुमाना कुछ देर तक पांस मिनन, दो मिनन जैसा आपको अच्छा लगे मतलब करो रूज करो मैं यह बोलोगी या तो मॉर्निंग में करके अनहालो या तो नाइट में करके सोचाँ तो में से एक बार कर लो मैं जादा तर आपको नाइट में बोलोगी मैं वीडियो मेर самых मौनि में बना रहे हूं इसलिए मैंने सोचा पहले वीडियो बना तूजिक और भी काम रहते हैं तो हमें उसको भी फोककुश करना रहता हु उसपे भी तो टाइम नैं इंए मिल पाता है फिर वीडियो निकार बनाने के लिए तो मैंने भोला, में पहले बना लेता है, नहाने से पहले, उसके बाद और भी काम रहते हैं अभी तो हमी काम है, इस बते से, यहाँ पे हम प्रेशर करेंगे, और फिर हम इसको ऐसे-इसे करेंगे बहुत ही अच्छा है नेक को कभी भी नीचे कि तरफ ना ले जाए उपर की तरफ ले जाए इसको ऐसे ले जाए कान के तरफ यहां पे पॉइंट होता है उसको यहां पे इसको दब प्रेस करें अक्सर देखिएगा ना डबल ची चरह लटका हुआ होने लगता है वेश कुछ और होता है दिखता कुछ और है तो हमेशा आपको नीचे से स्टाट करना है उपर की तरफ जाते जाना है अगाशा का यह यह लगकर झालını हाथ करिएगा एक मेना करके और इसी वीडियो पे कमेंट करिएगा अगर फर्क ना दिखाता ना दिखे तो ठीक है ना तो कमेंट करते हैं और दिखे तो भी कमेंट करिएगा इतना बता देती हो अब मैं बात करते हूं दाग धबो के लिए मसाज क्यों जरूरी है दाग धबो के लिए मसाज बहुत ज़रूरी है चुकि आपके जो स्कीन का blood होता है ना वो अगर बैड जाता है तो दाग दब्बे वैसे और ज़ाद दिखते हैं जब आप अपने चेरे पे massage करते हो तो आपके स्कीन का ब्लड सिर्कुलर जो है वह बहुत अच्छे से होने लगता है और इसके बाद आपके स्कीन पे ग्लो न जनाता है मसाज करने से दाग दपे भी धीर धीर रीमूम होते हैं जैसे कि आपने बदाम का ओल लिया मसाज किया उसके बाद थोड़ा से नीवू का वन टू सुबह उट के बाद ले लिया और उसके बाद आपका इसकी डे वाई डे देखिएगा कितना ग्लो करेगा तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप फेश करें तो ऐसे करें और भी बहुत सारे स्टेप हैं वो मैं किसी और वीडियो में किलियर करूंगे मतलब आपको बत आउंगे लेकिन यह जितना मैंने बता दिया इसको करके देखिए नहीं फायदा मिले तो बताइएगा यह तरीका बहुत अलग है इसको करके बस आप देखिए बस करके लेगे ऐसे से करिए आखों के पास जो रिंकल्स पढ़ते हैं यहां पर आपको यहां पर भी देखिए अकसरती है हाँ पर थोड़ा सा ऐसे रॉंड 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 ग्लोग वाइज दोनों तरफ से ऐसे करेंगे ठीका करते रहें करते रहें ज्यादा नहीं रगाना है बस इतमाल के हाथों से तीर हुमको दस मिनट तक अपने चेरे को रिलेक्स देना है और द जो फेस का बनावाट होता है उस तरफ जाना है आपको सब कुछ लेके जाना नहीं यहां नहीं ले जाना है आपको सीरे कान की तरफ अपने यहर की तरफ ले जाना है देखिए तो बस आपको इतना ही याद रखना है कि यहां से स्टार्ट करना है आपकी तरफ डायक्शन हो बस कुछ से स्टेप है इसको फॉलो कीज़े यकीन मानिये बहुत यह अच्छा रिजल्ट आएगा ने बैक आपना कभी भूलिएगा मत इसकीप मत करिएगा नहीं अच्छा लगे तो कमेंट करके बताईएगा लेकिन एक महना करके देखिए आपके चेहरे पे कुछ लग चमक तो आहीं जाएगा तो उमीद करती हूं कि वीडियो अच्छा लगा हो अच्छा लगा हो तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चुकि जादा बताऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा हो रहा है और आप पसंद नहीं करोगे जरूरी होता है तो मसाज लेना आपके लिए नहीं रोज ले पा रहे हो तो हपते में कम से कम तीन बार तो ले ही लो बहुत इजी है अगर आप अपने मम्मी को पापा को भाई को अगर किसी को भी बहन को ये स्टेप बता तो तो वो भी आपका कर देंगे तो इससे क्या वीडियो में तब तक के लिए टेक किर बाइबाए थैक्स वोचीं